अच्छा सर, लास्ट क्लास में हमने शुरू किया था क्लाइंट एक्सेप्टेंस, और क्लाइंट एक्सेप्टेंस से पहले मैंने आपको एथिकल प्रिंसिपल समझा दिए थे ताकि मैं आपको ये बता पाऊँ कि वाइल एक्सेप्टिंग क्लाइंट आपके एथिकल प्रिंसिपल्स पे किस तरीके से थ्रेट्स आ सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था पिछली क्लास के अंदर कि भाई जब आप क्लाइंट एक्सेप्ट कर रहे होते हैं तो there is a risk that आपकी इंटेग्रिटी इम्पेयर हो जाए और लोग आपको कहें कि आपने प्रोफेशनली बिहेव नहीं किया। क्यों? क्योंकि क्वेश्चनेबल इश्यूज थे क्लाइंट के पास। यानी आप ये कह रहे थे कि भाई अगर मैं जिस क्लाइंट को एक्सेप्ट कर रहा हूँ और उसकी अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस, उसके ओनर्स, उसकी मैनेजमेंट फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में इन्वॉल्व रही थी या क्वेश्चनेबल इश्यूज हैं, तो आप ये कोशिश करेंगे कि आप उस क्लाइंट को एक्सेप्ट ना करें। ये चीज़ हो गई थी। अब उसी क्लाइंट एक्सेप्टेंस के अंदर देखो, क्योंकि मैपिंग बड़ी लाजमी है, मैं उसी क्लाइंट एक्सेप्टेंस के अंदर दूसरी चीज़ लेके आ रहा हूँ। यानी आपने एक क्वेश्चनेबल इश्यूज को डील किया विद रिस्पेक्ट टू क्लाइंट या उसके ओनर्स या उसकी मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें आपने देखी। अब आप उसी के नेक्स्ट स्टेज पे आ गए हो कि वो पैरामीटर पार हो गया, आपने बैकग्राउंड इन्वेस्टिगेशन की, ओनर्स की, बिजनेस को समझा, एक्टिविटीज़ को समझा, ये सारी चीज़ें आपने गवर्नेंस देखी। उसके बाद वो कहता ये है कि चलो भाई वो एंड तो क्लियर हो गया, अब आप ज़रा ये देख लें अपनी साइड के ऊपर कि क्या आपका अपना पर्सनल मफाद तो नहीं आ जाएगा। सर पर्सनल मफाद का मतलब क्या है? सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट, यानी ये एक सिचुएशन है, ये थ्रेट है। किस पे, किस पे ये थ्रेट होगा सर? आपके एथिकल प्रिंसिपल्स पे होगा। सर बताता हूँ कैसे, सुकून से फोकस होकर सुने। मैंने कहा कि आपके पास क्लाइंट आया, मुझे ऑडिट करके दे दो। अब लेट से आपके पास पाकिस्तान पेट्रोलियम आ गया, अब आपके पास पेट्रोलियम इंडस्ट्री का कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है, कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है, और इतना ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा है, इतना ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा है, इतनी रिसोर्सेज चाहिए होंगी उस कंपनी को ऑडिट करने के लिए कि आपकी सोच से परे, क्योंकि हाईली ऑटोमेटेड है, कॉस्ट एलोकेशंस हैं, ओवरहेड एलोकेशंस हैं, ये सारी चीज़ें करना, सारी चीज़ें वेरीफाई करना is very tricky and complex, is very tricky and complex. तो मुझे आप एक बात बताओ, इतने कॉम्प्लेक्स चीज़ को अगर आपका एक्सपीरियंस नहीं है तो क्या आप उसको प्रोफेशनल कॉम्पिटेंट सर्विसेज प्रोवाइड कर पाएंगे? सर जवाब आता है नो। तो क्या मैं कह सकता हूं कि आपने professional competence and due care का जो प्रिंसिपल है वो ब्रीच कर देना है? कब ब्रीच कर देना है? जब आप ऐसा क्लाइंट एक्सेप्ट कर जाएं जिसको करने का आपके पास सफिशिएंट एक्सपीरियंस या तो ना हो, या तो आप वो कॉम्पिटेंसीज एक्वायर ही नहीं कर पाए। भाई मैंने तो आपको सिखाया ना कि भाई आप ये काम करें, सुनिएगा, जैसे एक्सपर्ट को अपॉइंट करते वक्त आप कुछ यूं करते हैं कि सोचते हैं कि एक्सपर्ट को अपॉइंट करूं या ना करूं, और एक्सपर्ट को अपॉइंट करने या ना करने का फैसला इस चीज़ पे भी होता है कि क्या वो नेसेसरी कॉम्पिटेंसीज आप हासिल कर सकते हैं ट्रेनिंग कोर्सेज से, शॉर्ट कोर्सेज से, और किसी और ऑडिटर से पूछ के, अपनी फर्म में किसी और लोगों से पूछ के जिसके पास ये पास एक्सपीरियंस हो, ये सारी चीज़ें।
तो वो बोल ये रहा है कि भाई अगर आप नेसेसरी कॉम्पिटेंसीज नहीं रख सकते हैं तो आप सामने वाले को कह दीजिएगा माजरत मैं इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकता। क्यों? अगर आपने एक्सेप्ट किया तो आपका फिर भाई देखो एक सिनेरियो आएगा, सिनेरियो ये आएगा कि भाई your firm has been approached by XYZ company and you don't have a prior experience of auditing such type of clients. So if you don't have prior experience of doing such type of client, that means कि you don't have sufficient competencies. तो आप किस, आप अपने आप से दो सवाल पूछेंगे, whether you are able to acquire those competencies, जवाब आता है yes, yes I am able to acquire those competencies. तो सर आप वो कॉम्पिटेंसीज को एक्वायर करें और बिस्मिल्लाह उस क्लाइंट को एक्सेप्ट करें। पर वही questionable issues with associated with client पहले डील करके आ रहे होगे, वो सारी चीज़ें मैंने सिखा दी आपको। फिर आप ये कहते हैं कि भाई सही है, अगर आपको नेसेसरी कॉम्पिटेंसीज एक्वायर नहीं हो सकती हैं तो आप सामने वाले को कह देंगे कि भाई अल्लाह हाफिज़, मैं इस क्लाइंट को एक्सेप्ट नहीं कर सकता क्योंकि मैं आपको प्रोफेशनल कॉम्पिटेंट सर्विसेज नहीं दे सकता। ये तो होल टुगेदर एक बात हो गई। अब पहले इसको रीड कर लेते हैं। वो कहता ही है सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट आएगा, यानी पर्सनल मफाद आएगा, और पर्सनल मफाद की वजह से, पर्सनल मफाद की वजह से आप एक principle of professional competence and due care को ब्रीच कर जाएँगे, क्योंकि आप वो लेवल ऑफ प्रोफेशनल सर्विसेज नहीं देंगे जो कि देनी चाहिए। तभी मैंने ऊपर पहले प्रिंसिपल्स बताया ताकि कनेक्टिविटी बनी रहे। आगे सुनिएगा, वो कहता है कि भाई a self interest threat to compliance with principle of professional competence and due care is created, is created, create होगा if the engagement team does not possess, does not possess या तो है नहीं और can not acquire the competencies to perform the professional service, या तो है नहीं और वो एक्वायर भी नहीं कर पाए। तो सर क्या मैं कह सकता हूं कि तब मेरा principle of professional competence and due care breach हो जाएगा। तो ये तो अलाउड नहीं है ना, आपने तो एथिकल प्रिंसिपल से कंप्लाई करना है while accepting audit and while doing audit. I hope this is clear. आगे सुनिएगा, फिर वो कहता ही है, इस बात को समझो, फिर वो कहता यह है कि लेवल ऑफ थ्रेट, बात समझिएगा, इस थ्रेट के अंदर कितनी शिद्दत होगी। मैं फिर रिपीट करता हूँ, ज़रा इसको समझना है ना, क्योंकि वरना तो ये मतलब आपके दिमाग की चटनी बन जाएगी। फिर रिपीट कर रहा हूँ, वो कहता ये कि जब आपके किसी प्रिंसिपल के ऊपर कोई सिचुएशन आती है ना जो आपको उस प्रिंसिपल से कंप्लाई नहीं करने देगी, उस सिचुएशन को मैं थ्रेट कहता हूँ, थ्रेट टू एथिकल प्रिंसिपल। ये हमने सीखा था पहले भी, रिकॉल कर रहा हूँ अभी, रिकैप दे रहा हूँ उसका कि भाई एक सिचुएशन अराइज हुई, सिचुएशन क्या है? पर्सनल मफाद। पर्सनल मफाद क्या है कि क्लाइंट मिल जाए, पैसे आ जाएं, ये पर्सनल मफाद है। बट इसको एक्सेप्ट करने से होगा क्या sir? Professional competence and due care का जो प्रिंसिपल है वो ब्रीच होगा। क्यों? क्योंकि you don't have sufficient competencies और neither you can acquire those competencies.
ये बात समझ आ रही है। अब इसको और एडिशनली आगे लेके जाते हैं। वो बोलता है जब भी ऐसी सिचुएशन हो जैसे सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट है इस हालात वाकयात की वजह से, और वो सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट कितना सिग्निफिकेंट है, कितना सिग्निफिकेंट है, ये डिपेंड करता है कुछ मैटर्स के ऊपर। यानी आज मैं बुनियाद रखने वाला हूँ ड्राफ्टिंग की, समझने की, एडिशनल समझने की। वो कहता ये है जब भी आप प्रैक्टिकल लाइफ में या पेपर में ड्राफ्टिंग कर रहे होंगे तो आप सबसे पहले ये बताएंगे, सबसे पहले ये बताएंगे कि ये थ्रेट किस नौइयत का है और इससे कौन सा प्रिंसिपल ब्रीच होगा। तो क्या हम ये कह सकते हैं अगर सिनेरियो दिया हुआ है, you have been approached by X Y Z company, your firm has been approached by X Y Z company to accept the audit of, to accept audit for the year ended X Y Z. ये हो गया, वो लिख के दे देगा आपको भाई इस साल का आपने ऑडिट एक्सेप्ट करना है। अच्छा, पर नीचे लिख के देगा you don't have sufficient competencies nor you can acquire those competencies by training courses etcetera वगैरह वगैरह वगैरह। तो आप क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे ये इसके अंदर कि since our firm does not have any prior experience of doing such clients, this creates a self-interest threat to professional competence and due care. To the ethical principle of professional competence and due care, as the auditor might not be able to provide sufficient competent services that are required to be provided. आपका जवाब ऐसा बन गया। बात समझ आ रही है? आपने क्या किया, सिचुएशन उठाई, सिचुएशन को बयान किया कि इससे कौन सा थ्रेट आ रहा है, किस प्रिंसिपल पे आ रहा है, आंसर आ गया। फिर वो कहता है यहाँ काफी नहीं है, बयान करो कि ये लेवल ऑफ थ्रेट की सिग्निफिकेंस क्या है, कितनी शिद्दत है इस थ्रेट के अंदर कि ये कंप्लाई नहीं करने देगा। तो वो इस केस में आगे और भी आएंगे, बहुत सारे मल्टीपल सिनेरियोज हैं, पर अभी हम क्या कर रहे हैं, हम वो एक्सेप्टेंस की बात कर रहे हैं। और एक्सेप्टेंस के वक्त थ्रेट है, किस चीज़ का थ्रेट है कि आपके पास कॉम्पिटेंसीज नहीं है, तो सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट है किसके ऊपर होगा, professional competence and due care के ऊपर होगा। बात क्लियर है? आगे सुनिएगा। फिर वो कहता है कि आप ये भी बयान करें, सिचुएशन में थ्रेट पता लग गया किस चीज़ के ऊपर है, किस प्रिंसिपल के ऊपर, ये पता लग गया। फिर आप डिस्कशन करें कि ये लेवल ऑफ थ्रेट की सिग्निफिकेंस क्या है, और सिग्निफिकेंस बेस करती है कुछ हालात और वाकयात के ऊपर। अगर एंटिटी बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, उसमें ऑटोमेटेड सिस्टम्स लगे हुए हैं, आपका प्रायर एक्सपीरियंस नहीं है, नेचर ऑफ बिजनेस बड़ा हाई टेक है, बहुत ही ज़्यादा सिस्टम्स हैं, एलोकेशंस बड़ी कॉम्प्लेक्स हैं, तो आप मुझे एक बात बताएं, multiple I F R S I S लग रहे हैं, मल्टीपल लॉज एंड रेगुलेशन लग रहे हैं, तो भाई मुझे एक बात बताओ, आप इतने शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में कैसे एक्वायर करोगे वो कॉम्पिटेंसीज? तो यही वजह है वो कहता है कि अगर ऐसे हालात वाक़यात है कि नेचर ऑफ बिजनेस बड़ा कॉम्प्लेक्स है, लॉज एंड रेगुलेशन की एप्लीकेशन बड़ी हाईफाई है, बहुत ज़्यादा है, और मतलब एक हाई टेक एनवायरनमेंट है, और एलोकेशन भी बड़ी कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स वर्किंग्स हैं, ये सारी चीज़ें हैं, तो इस केस के अंदर आप ये कहेंगे कि लेवल ऑफ थ्रेट का सिग्निफिकेंस जो है ना, level of significance of threat क्या है, ज़्यादा है।
यानी ये थ्रेट इतना ज़्यादा है कि आप इसको मिटिगेट नहीं कर सकते, आप इसको मिटिगेट नहीं कर सकते। भाई क्यों नहीं मिटिगेट कर सकते? क्योंकि आप खुद देखें ना, it is very impossible for a person to acquire such competencies in a short span of time अगर इतना कॉम्प्लेक्स है। तो वो कहता है कि पहले आप थ्रेट बयान करें, किस चीज़ के ऊपर थ्रेट वो बयान करें और फिर बताएं वो कितना सिग्निफिकेंट है, ताकि फिर डिसाइड कर पाओ कि अगर सिग्निफिकेंट नहीं है तो फिर मैं क्या वाकई में वो सर्विस एक्सेप्ट कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, यानी मैं ऑडिट कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। अच्छा, फिर इन्हीं थ्रेट से डील करने के लिए सेफ गार्ड्स होते हैं कि मैं ये कर लूँ तो ये जो थ्रेट्स हैं ये क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। अच्छा, सेफ गार्ड क्या हो सकता है, वैसे ही डिस्कस कर लेते हैं, फिर रीड भी करेंगे। सेफ गार्ड क्या होंगे सर? सेफ गार्ड ये होंगे ना कि आप एक काम ये करें कि आप किसी पेट्रोलियम इंडस्ट्री का कोई चीता अपने पास सीनियर मैनेजर ले आएँ, डायरेक्टर ले आएँ, उसके बाद नॉलेज होगी, वो लोगों में देगा, लॉज एंड रेगुलेशन के बारे में बताएगा, ये सारी चीज़ें। आपके फर्म का क्वालिटी कंट्रोल एनवायरनमेंट इन्हांस करें, यानी प्रॉपर रिव्यूज़ हों, प्रॉपर रिव्यूज़ हों, प्रॉपर चेक एंड बैलेंस हो, जो कि ये इंश्योर करे कि सामने वाला क्लाइंट एक प्रोफेशनल कॉम्पिटेंट सर्विसेज को ऑब्टेन करे। जैसे हमारी फर्म है, हमारा कोई भी क्लाइंट आता है ना, लिस्टेड क्लाइंट हो गए, सही है जी, और कोई पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी हो, तो आपको एक बात बताता चलूँ, हम लोगों को एक प्लान होता है, हमारा प्लानर ये होता है कि भाई इस दिन तक, इस दिन तक, यानी अगर लेट से तीन महीने में ऑडिट करना है तो तीन महीने में एक महीना हमें मिलता है प्लानिंग का। अच्छा, वो कहता है इस दिन तक प्लानिंग, टेस्ट ऑफ कंट्रोल सब रिव्यू होके पार्टनर के साइन ऑफ चाहिए होते हैं। पार्टनर यानी उसको रिव्यू कर ले, तो that means कि एक ऊपर से कंपल्जन होती है कि सब ने तमीज़ से काम करना है, टाइमली मैनर में करना है। ऐसा नहीं हो कि रिपोर्ट डेट तक आ चुके, कंट्रोल ही टेस्ट नहीं हुए हुए और फिर बस ऐसी पेल के ऑडिट ख़त्म कर दिया, नहीं, ऐसा नहीं, अलाउड नहीं है। तो वो कहता है कि भाई इफेक्टिव कंट्रोल सिस्टम हो विद इन दी फर्म, यानी फर्म के इंटरनल कंट्रोल्स बड़े स्ट्रांग हो, जो कि ये मेक श्योर करें कि एक क्लाइंट प्रोफेशनल कॉम्पिटेंट सर्विसेज को ऑब्टेन करे ऑडिटर से। तो ये भी तो एक सेफ गार्ड है ना कि भाई अगर प्रॉपर रिव्यूज़ वगैरह होंगे, प्रॉपर चीज़ें फिल्टर होके जाएंगी, तो गलतियां जो भी होंगी वो सामने आ जाएंगी और सीखने के मौके ज़्यादा होंगे। क्योंकि मुझे डर होगा कि यार ऊपर वाला रिव्यू करेगा तो मैं भी चीज़ें देख के जाऊंगा, रिसर्च करके जाऊंगा, उससे ऊपर वाला उसको बोलेगा कि भाई तूने देखा क्यों नहीं। ये सारी चीज़ें आए एक एक करके देखते हैं। वो बोलता है level of threat depend upon an appropriate understanding of nature of client business, complexity of operations, the requirements of the engagement. वो कह रहा है ये कि भाई डिपेंड ये करता है कि आपको कितना पता है एनटीडी के बारे में। देखो क्या लिखा हुआ है, appropriate understanding of nature of client business, business के बारे में कितना जानते हो। अगर बिजनेस के बारे में आपको कोई नॉलेज नहीं है तो ये बात तो पत्थर पे लकीरें लिख लें कि आपको नॉलेज ऑब्टेन करने में टाइम लगेगा।
अगर ऑब्टेन कर सकते हो तो कोई मसले वाली बात नहीं है, पर level of threat in factors पे डिपेंड करता है। कॉम्प्लेक्स है, देखो क्या लिखा हुआ है, the complexity of its operations, इतना हाईली कॉम्प्लेक्स एनवायरनमेंट है, इतनी मल्टीपल कैलकुलेशंस होती हैं, एलोकेशंस होती हैं। भाई जब एक्सप्लोरेशन होती है तो एक्सप्लोरेशन की कॉस्ट एलोकेशन कैसे होती है, जो उनके जॉइंट वेंचर पार्टनर्स होते हैं वो किस तरीके से मिलते हैं, आपस में डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होती है, ये सब एक मंतक है। और multiple I F R S I S लग रहे हैं, तो भाई फिर जाहिर सी बात है ना कि लॉज एंड रेगुलेशन की कंप्लायंस है, multiple I S I F R S complex calculations, तो भाई फिर ये लेवल ऑफ थ्रेट का जो सिग्निफिकेंस है वो क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। तो वो बोल रहा है लेवल ऑफ थ्रेट या सिग्निफिकेंस ऑफ थ्रेट डिपेंड करती है कि आपके पास अंडरस्टैंडिंग कितनी है एंटिटी की, उसके ऑपरेशंस की, और उसका ऑपरेशंस कितने कॉम्प्लेक्स हैं, और टाइप ऑफ सर्विसेज आपसे क्या रिक्वायर्ड है, कितने टाइम में वो मांग रहा है। अगर वो कह रहा है जल्दी चाहिए मुझे काम, जल्दी चाहिए मुझे काम, तो मुझे एक बात बताओ फिर लेवल ऑफ थ्रेट क्या होगा, ऊपर चला जाएगा। क्यों? क्योंकि आप प्रोफेशनली काम नहीं कर पाएंगे, प्रोफेशनली रिव्यू नहीं हो पाएगा। बात क्लियर है? आगे फिर बोलता है नॉलेज ऑफ रेलेवेंट इंडस्ट्री और सब्जेक्ट मैटर। अगर आपके पास रेलेवेंट इंडस्ट्री की नॉलेज नहीं है और जो वो सर्विस आपसे मांग रहा है, लेट से वो ऑडिट नहीं मांग रहा था, आपसे एग्जांपल दे रहा हूँ क्योंकि तो क्लाइंट एक्सेप्टेंस है ना, वो आपसे ऑडिट नहीं मांग रहा था, वो आपको ये कह रहा था, सुनिएगा, वो आपको ये कह रहा था कि भाई मुझे इस चीज़ के ऊपर सिर्फ ये वेरिफिकेशन करवानी है। यानी एक लॉ एंड रेगुलेशन है जो कि पेट्रोलियम इंडस्ट्री का, वो कहता है कि भाई ऑडिटर से इस चीज़ के ऊपर सर्टिफिकेशन लेके दो कि ओवरहेड की एलोकेशन सही हुई हुई है नहीं हुई हुई है, कॉस्ट एलोकेशन सही हुई हुई नहीं हुई हुई। भाई वो तो तुम कर, तब कर पाओगे ना कि जब तुम्हें सब्जेक्ट मैटर की नॉलेज हो कि जिसके लिए तुम्हें अपॉइंट किया जा रहा है। ऑडिट तो चलो सही है, ऑडिट के लिए अलग अलग पंगे हैं और जिस अलग चीज़ के लिए तुम्हें अपॉइंट किया जा रहा है उसके अलग पंगे हैं, क्योंकि तुम्हें ऑल टुगेदर उसकी इंडस्ट्री की नॉलेज नहीं है तो सब्जेक्ट मैटर की क्या होगी। तो अगर तुम्हारी वहाँ पे अंडरस्टैंडिंग वीक है तो फिर लेवल ऑफ थ्रेट क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। क्योंकि फिर वही बात है, क्योंकि अगर आप अंडरस्टैंडिंग के बगैर ऑडिट करेंगे तो कोई भी आसानी से बेवकूफ़ बना देगा, क्योंकि you don't have sufficient understanding. देखो मुझे खुद एक बात बताओ, अगर तुम लोगों के पास अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो क्या रिस्क आइडेंटिफाई कर पाओगे? आप जब अंडरस्टैंडिंग लेते हो ना कि यार ये क्लाइंट का ऑपरेशन ये है और ये एजिंग बनती है, ये कस्टमर आता है, कस्टमर की क्रेडिट लिमिट अप्रूव होती है, तो ये सारे प्रोसेस से जब गुजरते हो तो अंडरस्टैंडिंग है ना, और क्रेडिट लिमिट अप्रूव नहीं होती तो तुम क्या कहते हो कि भाई रिस्क ऑफ बैड डेट्स है, कि शुरू में ही चेक नहीं होता और एजिंग रिपोर्ट नहीं बनती, तो ये पूरी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग है बिजनेस की। आप बिजनेस नहीं समझते तो आपको रिस्क नहीं पता लगते, उसके ऊपर लॉज एंड रेगुलेशन क्या अप्लाई होते हैं वो नहीं पता होते। अब जैसे इंश्योरेंस की एग्जांपल दूं, इंश्योरेंस में रेवेन्यू रिकॉग्नाइज कैसे होता है, वो कहता ही है कि भाई आज आपने एडवांस प्रीमियम ले लिया, वो आपका अनअर्नड है, वो आपका क्या है, अनअर्नड है। फिर लॉ एंड रेगुलेशन कहता है आप उसको one by twenty four method पे, यानी one by twenty four method का मतलब ये होता है आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, पर वैसे ही समझा रहा हूँ ताकि ये लिंक हो जाए, और जो इंश्योरेंस का ऑडिट करेगा उसके लिए रेलेवेंट है। One by twenty four, one by twenty four का मतलब ये है कि एक महीने में दो पीरियड्स, तो बारह महीने में चौबीस हो गए ना, बारह महीने में कितने हो गए, चौबीस हो गए। तो वो बोलता है भाई one by twenty four method पे आप इसको अपोर्शन करें रेवेन्यू रिकग्निशन के लिए, रेवेन्यू रिकग्निशन के लिए। तो वो कहता ही है कि भाई जिस जिस महीने में प्रीमियम आएगा उस उस महीने के हिसाब से आप उसको टाइम अपोर्शन करके इनकम बुक कर लेना। पर ये तुम्हें तब पता लगेगा ना जब तुम्हें इंडस्ट्री की नॉलेज हो, उसके लॉज एंड रेगुलेशन की। अब तुम रेवेन्यू वेरीफाई कैसे करोगे, तुम्हें रिस्क ही नहीं होगा। तो यहाँ पे रिस्क क्या था, यहाँ पे रिस्क ये था कि रेवेन्यू इम्प्रॉपरली रिकग्नाइज हो गया होगा क्योंकि वन बाई ट्वेंटी फोर की कैलकुलेशन गलत हुई होगी, वन बाई ट्वेंटी फोर की कैलकुलेशन गलत हुई होगी। अब लेट से वो कहता ही है कि भाई अगर एक जनवरी में कस्टमर आया प्रीमियम दे के गया है, फिर रिपीट कर रहा हूँ, जनवरी में कस्टमर आया प्रीमियम दे के गया है, तो उसका एक पीरियड, एक पीरियड अगले साल इनकम में आएगा। तो वो बोलता है वन बाई ट्वेंटी फोर में out of twenty four one period should be unearned, बाकी सब इनकम में आ जाएगा। फिर कहता है जो दूसरे महीने में आएगा, जो दूसरे महीने में आएगा उसका थ्री बाई ट्वेंटी फोर, उसका थ्री बाई ट्वेंटी फोर अनअर्नड में आ जाएगा। तो ऐसे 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 करके एंड सो ऑन। और जो आखिरी बारहवें महीने में आएगा तो उसका अनअर्नड आएगा twenty three over twenty four. क्यों? सिर्फ एक ही पीरियड की इनकम होगी उसकी। ये है इसकी मंतक। पर भाई ये जो मंतक बताई है किसने बताई है सर, मंतक किसने बताई है सर? इंश्योरेंस रूल्स ने बताई है। तो भाई मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि इंश्योरेंस रूल्स ने बताई है, इंश्योरेंस अकाउंटिंग रेगुलेशन ने बताई है, तो तुम्हें तो उस फ्रेमवर्क की नॉलेज होगी तो कर पाओगे ना। तो वो भी तो यही कह रहा है you are not able to identify risk. एक और एग्जाम्पल देता हूँ समझने के लिए ताकि ये क्लियर हो जाए ना। एक और एग्जाम्पल ये है जानी कि आपको इंश्योरेंस रूल्स ये कहते हैं, सुनिएगा, इंश्योरेंस के रूल्स और इंश्योरेंस ऑर्डिनेंस मिल मिला के ये कहते हैं कि जब आप सुनिएगा, जब आप किसी को पॉलिसी इशू करते हैं ना कस्टमर को, यानी ई एफ यू जनरल है और E F U general policy issue कर रही है। अच्छा, पॉलिसी इशू करने से पहले वो इशू करती है कवर नोट। क्या इशू करती है? Cover note. अच्छा, कवर नोट में लिखा हुआ होता है कि भाई आपने ये पैसे जमा करा है, सही है, आपने जो है सर पैसे के साथ आप बताते हैं कि भाई आपकी कार है और इसकी कवरेज इतनी है, यानी इसकी इंश्योरेंस पे इत, अगर इतनी ठुकी तो इतना हम बियर करेंगे। इसको कहते हैं सम अश्योर्ड, इसको हम कहते हैं सम अश्योर्ड। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, कवर नोट इशू करते वक्त हम यहाँ पर एक प्रीमियम रिसीवेबल बुक कर लेते हैं, प्रीमियम रिसीवेबल, सही है जी। और यहाँ पे सर Unearned premium, unearned premium record हो जाता है। अच्छा, पॉलिसी इशू नहीं है, कवर इशू हुआ। ये कवर, ये बेसिकली, ये बेसिकली प्री पॉलिसी इशूएंस है जिसपे बंदा सामने वाला देख दाख के फिर साइन करता है, बोलता है ओके मुझे दे दो। तो मैं क्या करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, मैं इसको फिर एक्चुअल पॉलिसी इशू कर देता हूँ। पर मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, आपका रेवेन्यू, आपका अनअर्न्ड कब रिकॉर्ड हुआ? कवर इशू होने पे, पॉलिसी होने पे, कवर इशू होने पे? ये तुम्हें कैसे पता लग रहा है सर? ये तुम्हें पता लग रहा है जब तुमने लॉज एंड रेगुलेशंस की अंडरस्टैंडिंग ली, तुम्हें बिजनेस का पता लगा, तो तुम्हें रिस्क होगा ना। तुम्हें रिस्क क्या होगा? तुम्हें रिस्क ये होगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है, सुनिएगा, कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैंने कवर नोट इशू किया हो और सामने वाला बंदा, सामने वाला बंदा, बहुत फोकस होकर सुनिएगा, मैंने कवर नोट इशू किया हो, सामने वाले बंदे ने कवर नोट साइन करके वापस नहीं किया हो तो, तो फेक रेवेन्यू हो जाएगा। क्योंकि अनअर्न भी रिकॉर्ड किया तो वन बाई ट्वेंटी फोर के अंदर twenty three over twenty four unearned रहेगा ना, एक पीरियड तो इनकम में आ जाएगा, तो इससे मेरा रेवेन्यू क्या आ जाएगा सर? ओवर स्टेट हो जाएगा। अब खैर ये तो मैंने आपको कोई ज़्यादा ही ऊपर की एग्जाम्पल दे दी, पर इस बात को समझें, मुझे यहाँ पे क्या रिस्क था? मुझे यहाँ पर ये रिस्क था कि ये जो इंश्योरेंस कंपनी है ये कवर नोट इशू करती है, एज पर लॉ करती है, वो अपनी जगह वहाँ पर सही है, पर मेरा बीइंग एन ऑडिटर रिस्क ये है कि भाई ऐसे कितने कवर नोट हैं जो पॉलिसी में कन्वर्ट नहीं हुए। तो ये वाली एग्जांपल नहीं हो गई कि ईयर एंड के ऊपर मैंने सेल की और सब्सिक्वेंटली वो रिटर्न हो गई क्योंकि माल डिफेक्टेड, तो भाई ईयर एंड पे ही वो डिफेक्टेड था, उसकी सेल बुक ही नहीं होनी चाहिए थी। तो यहाँ पर भी ऐसा भी तो हो सकता है कि इंश्योरेंस कंपनीज जो भी ड्रामे करें कि कवर नोट इशू हो गया, हो गया, हो गया, हो गया और बाद में रिवर्स करते हैं। तो यही तो मेरा रिस्क है, कट ऑफ का risk, over statement of revenue का रिस्क। तो ये समझाना चाह रहा हूँ तुम लोगों को। I hope this is clear. तो सर जब तक आप इस इंडस्ट्री की नॉलेज नहीं लेते, उसके लॉज एंड रेगुलेशन की नॉलेज नहीं लेते, तो you are not able to identify those risk. आपको रिस्क का पता ही नहीं लगता। एक और एग्जाम्पल देता हूं, एक और एग्जाम्पल देता हूं सर, रिस्क की बात हो रही है ना, सुने, रिस्क की बात हो रही है। मैंने कहा मुझे ये रिस्क है कि क्लेम एक्सपेंस जो इंश्योरेंस कंपनी के हैं वो कंप्लीट हैं या नहीं है, और क्या उसकी वैल्यूएशन एक्यूरेट है या नहीं है। रिस्क है ना मेरा। अच्छा, मुझे अगर क्लेम एक्सपेंस की कंप्लीटनेस को इंश्योर करना है तो मुझे पहले समझना पड़ेगा कि ये इंश्योरेंस इंडस्ट्री कैसे ऑपरेट होती है, क्लेम कैसे रिपोर्ट होते हैं। आया के कॉल पे तो क्या कोई कॉल लॉग बनता है? अब ये सारी अंडरस्टैंडिंग है ना, मैं तो ऑडिटर हूं इनका, तो मुझे तो पता है भाई कॉल लॉग बनता है। अच्छा जी, क्या कोई ईमेल आती है या पर्सनली कॉल की जाती है ब्रांच मैनेजर को। अच्छा, इस पर्सनली ब्रांच मैनेजर इसमें फ़र्क है। आपको एक हेल्पलाइन का नंबर दिया हुआ है जहां पे आप अपनी कंप्लेंट्स या अपने क्लेम लॉन्च करवाते हैं, तो उसका लॉग बनता है। अच्छा, अगर इसका लॉग बनता है तो मेरे लिए एक ऑडिट प्रोसीजर बन जाएगा ना कि मुझे वेरीफाई करने के टेस्टिंग का तरीका मिल जाएगा। मैं क्या करूँगा सर, मैं सिंपल ये करूँगा कि भाई मैं कॉल लॉग को उठाऊंगा, मैं देखूंगा कॉल लॉग में जितने भी क्लेम्स नोटिफाई हुए थे क्या वो मेरे क्लेम के लेजर में अपीयर हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो यार this is all about understanding. अब इतना कॉम्प्लेक्स इन्वायरमेंट हो तो तुम्हें शॉर्ट टाइम मिलेगा तो तुम नहीं समझ पाओगे ना। तो वो यही कह रहा है कि भाई आपकी professional competence and due care के ऊपर थ्रेट क्रिएट हो जाएगा सेल्फ इंटरेस्ट का, क्योंकि आपने पर्सनल मफाद के लिए ले तो लोगे बट आप उसका ऑडिट सही नहीं कर पाओगे। और मैं बता दूं, जैसे मैंने ई एफ यू के ऑडिट किए हैं तो मैंने कोई कुल मिला के छः से सात महीने सिर्फ इसकी प्रिपरेशन की थी कि ऑडिट कैसे करना है। बात क्लियर है? आगे बोलता है experience with relevant regulatory और रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स। क्या प्रायर एक्सपीरियंस है? अब इंश्योरेंस के अलग सी अकाउंटिंग की प्रेजेंटेशन है जो कि नॉर्मल अकाउंट से हट कर है, इसके डिस्क्लोजर्स भी यूनिक हैं जो कि इंश्योरेंस रूल्स 2017 के तहत जाते हैं, तो उसकी नॉलेज भी तो होना चाहिए ना। तो अगर रेलेवेंट एक्सपीरियंस है रेगुलेटरी और आपकी रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स का, तो ये थ्रेट कम है, यानी सिग्निफिकेंस ऑफ थ्रेट कम है। अगर नहीं है तो सिग्निफिकेंस ऑफ थ्रेट ज़्यादा है। बिजनेस की नॉलेज है तो सिग्निफिकेंस ऑफ थ्रेट कम है, नहीं है तो सिग्निफिकेंस ऑफ थ्रेट ज़्यादा है। Depending upon these factors, the existence of quality control policies and procedure designed to provide reasonable assurance that engagement accepted only when they can be performed competently. यानी हमारी फर्म ने कुछ ऐसे क्वालिटी कंट्रोल प्रोसीजर्स लगाए हुए हों जो कि ये इंश्योर करें, जैसे हमारी ईवाई के अंदर हम जब किसी क्लाइंट को एक्सेप्ट करते हैं ना तो preliminary acceptance of client engagement का फॉर्म भरा जाता है जो कि ईवाई ग्लोबल के पास जाता है। ईवाई ग्लोबल हमारे पास एक्सपीरियंस को देख के, हमारी कॉम्पिटेंसीज को देख के ओके देता है, तब हम करते हैं। तो फर्म में पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स ऐसी बना दो कि क्लाइंट एक्सेप्ट ही ना हो जब तक वो कुछ पैरामीटर्स से ना गुजर जाए। बात क्लियर है? आगे फिर वो कहता ही है कि एक्शंस क्या हो सकते हैं मिटिगेट करने के, या उसको हम कहते हैं safeguards to address the threat that have arise. अब एक बात याद रखिएगा, अगर सिग्निफिकेंस ऑफ थ्रेट बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है कि वो एक्सेप्टेबल लेवल पे, एक्सेप्टेबल लेवल का मतलब यहाँ पर होता है कि भाई आप सेफगार्ड्स लगाएं कि वो थ्रेट एक्सेप्टेबल लेवल पे आ जाए कि आप काम कर सकें।
तो आप सेफ गार्ड अप्लाई करेंगे। अगर सेफ गार्ड इतने कोई एक्सट्रीम ज़्यादा हैं कि सेफ गार्ड लगा ही नहीं सकते तो फिर आप क्लाइंट को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। देखिए सेफ गार्ड्स क्या है, assigning sufficient engagement personnel with the necessary competencies, यानी अगर आप पांच बंदे लगा रहे थे दस लगा लो, पर नेसेसरी कॉम्पिटेंसीज का सीनियर बंदे लगाओ तो बात बनती है। आगे agreeing on a realistic time frame, जल्दबाजी में नहीं करना, क्लाइंट्स को बोलो भाई इतना टाइम लगेगा, दैट्स इट। आगे यूजिंग एक्सपर्ट्स वेयर नेसेसरी, मैंने आपको बताया था ना कि आप एक काम ये करें ना कि आप टेम्पररीली हायरिंग कर लें या परमानेंट हायरिंग कर लें, कोई पेट्रोलियम इंडस्ट्री का, इंश्योरेंस इंडस्ट्री का चीता लेके आ जाए, क्लाइंट से नहीं, क्लाइंट से नहीं, कहीं और से, क्लाइंट से ही लेके आ जाओगे तो वो तो अपने बंदे का साथ देगा ना, फैमिलियरिटी होगी, उसकी दोस्ती यारी होगी। बात समझ आ रही है? तो सर होल्ड टुगेदर, अभी आज हमने एक और कॉम्प्लेक्स एरिया कवर किया जिसके अंदर हमने ये सीखा कि भाई क्लाइंट एक्सेप्टेंस के अंदर सबसे पहले आप देखें is there any questionable issues from the client, यानी फ्रॉम द क्लाइंट साइड उसके पार्ट पे कोई क्वेश्चनेबल इश्यूज तो नहीं है उससे रिलेटेड, उसके ओनर से रिलेटेड, उसकी मैनेजमेंट से रिलेटेड। दूसरी चीज़ आपने ये देखी कि आपने उसको तो देख लिया, अपने आप को भी तो देखो क्या आप प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट हो टू प्रोवाइड दो सर्विसेज। अगर आप प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट हो कोई मसला नहीं है, आप अगर वो नेसेसरी कॉम्पिटेंसीज एक्वायर कर सकते हो तो भी कोई मसला नहीं है, और अगर नेसेसरी कॉम्पिटेंसीज नहीं है एक्वायर कर सकते हो तो लेवल ऑफ थ्रेट जो क्रिएट हुआ ये डिपेंड करेगा कुछ फैक्टर्स के ऊपर, आपकी understanding of industry, regulatory framework, reporting framework, understanding of business, ये सारी चीज़ें, और फर्म की क्वालिटी कंट्रोल प्रोसीजर्स, अगर ये होंगे तो लेवल ऑफ थ्रेट कम होगा, अगर ये नहीं होंगे तो लेवल ऑफ थ्रेट ज़्यादा होगा। सर मिलते हैं अगली क्लास में, जज़ाकल्लाह।